Hi friends, welcome to रसोई Eliza's kitchen Indian mom in Dubai. आप सबको मेरी तरफ से नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब अर्ज़ है। आशा करती हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे, खुशहाल होंगे। तो फ्रेंड्स, ये मेरी लास्ट इंडिया की वीडियो है और मैंने इसमें कुछ कुछ चीज़ें, मैंने जैसे कि आपको पहले वीडियो में बताया, मैंने बहुत कुछ शूट नहीं किया, थोड़ा बहुत ही शूट किया है, तो वो मैं आपके संग इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। So let's get start with the video. So friends, यहाँ मैं सबसे पहले आपके संग शेयर करने वाली हूँ मटन करी Muslim Style. तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई ली है और उसमें मैंने सबसे पहले सरसों का तेल डाला है गरम करने के लिए। आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें मैंने कुछ खड़े मसाले डाले हैं और खड़े मसालों में मैंने डाला है लौंग, काली मिर्च, दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, फिर मैंने छोटी इलायची डाली है एक, और फिर मैंने उसमें डाला है तेज पत्ता। तो ये मैंने कुछ बेसिक खड़े मसाले सबसे पहले डाल दिए। उसके बाद जो मैं इसमें डालने वाली हूँ वो है फाइनली चॉप्ड अनियन यानी प्याज। तो मैंने इसमें कम से कम तीन से चार मीडियम साइज़ के प्याज डाले हैं, क्योंकि हमें अच्छी गाढ़ी ग्रेवी बनानी है। अब इन प्याज़ों को हम अच्छी तरह भुनेंगे मीडियम टू हाई हीट पे। हमें जलाना नहीं है, हमें इन्हें अच्छी तरह गोल्डन कलर से भुनना है। तो जितना हो सके हम इसको मीडियम टू हाई हीट पे भुनेंगे। देन हम नेक्स्ट जा रहे हैं वो है, ये देखिए हमने भुनाई करी है, लेकिन हमने इसको बिल्कुल कलर चेंज करके डार्क ब्राउन या ब्लैकिश साइड में नहीं किया है। ये अब हमने मटन लिया है, तो मटन ये फैट के साथ है, हमने इसको अच्छी तरह वॉश कर लिया है और अब हमने इसको ये प्याज जो भुना हुआ रखा था उसमें हमने मिक्स कर दिया है। और आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, मैंने अभी तक कोई पानी नहीं डाला है, क्योंकि मैं इसको ऐसे ही भुन के बनाऊंगी। लास्ट में ग्रेवी के लिए मैं पानी डालूंगी, वो भी मैं आपको बताऊंगी। इसको हम ऐसे भुनेंगे ताकि मटन का जो एक वो स्मेल होती है, वो एक, एक अजीब से एक उसका होता है, वो थोड़ा सा चला जाए। उसके लिए हम उसको उसी के फैट में ऐसे धीरे, उसी के पानी में धीरे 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 हम इसको भून के अच्छी तरह पकाएंगे। जैसे कि मटन अच्छी तरह भुन गया तो मैंने थोड़ा अभी नमक डाला है। उसके बाद फिर हम इसको एक मिक्स देंगे। हमें इसकी भुनाई बहुत अच्छी करनी है, मैं आपको बार-बार बता रही हूँ। अब ये जो मैंने मिक्सी में आपको दिखाया है वो है जिंजर, गार्लिक और ग्रीन चिली, और उसके साथ छोटा सा प्याज मैंने डाल के ग्राइंड कर लिया है, पेस्ट बना लिया, छोटा मतलब बहुत ही छोटा सा प्याज, ठीक है।
और फिर अब हम इस मसाले को भी इसमें अच्छी तरह पकाएंगे। इसके बाद जब ये मसाला भी अच्छी तरह पक जाए और हल्का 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 साइड में से आपको तेल दिखने लग जाए, क्योंकि हमने ऑलरेडी तेल भी डाला है और मटन फैट भी है, तो ये बहुत अच्छी तरह भून जाएगा, लेकिन हमने अभी तक पानी नहीं डाला है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और लाल मिर्च पाउडर में जो मैंने यूज़ किया है वो मैंने कश्मीरी रेड चिली और तीखी मिर्च दोनों मिक्स करके किया है। आप चाहें तो सिर्फ तीखी मिर्च यूज़ करें या सिर्फ कश्मीरी मिर्च। अब मैं इस मसाले को भी अच्छी तरह अच्छी तरह भूनूंगी और ये देखिए अच्छी तरह भुनने के बाद जब तेल साइड में आने लग गया, फिर मैंने इसमें टमाटर की प्यूरी डाली। तो मैंने इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, उसको मैंने काट कर मिक्सी में प्यूरे बना लिया है। फिर उसके बाद उसको भी मैंने थोड़ा पाँच से दस मिनट भुना और फिर मैंने इसमें दो बड़े चम्मच दही के डाले। अब उसको भी मैं इसमें डाल के धीरे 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 इसको मैं भूनूंगी। ठीक है, कुछ लोग कहते हैं कि दही नहीं डालना चाहिए, कुछ कहते हैं दही डाल सकते हैं। सो देखिए मैं अपनी रेसिपी में तो डाल रही हूँ। फिर मैंने उसको अच्छी तरह भुना तो तेल ऊपर आने लग गया था, मसाला अच्छी तरह पक गया था। तब मैंने इसमें गुनगुना पानी डाला। आप गर्म पानी भी डाल सकते हैं, बट मैंने इसमें गुनगुना डाला है। फिर इसको ढक के हमें पकाना है और आप ये देखिए अच्छी तरह, आप देखिए अब तेल इसका बाहर दिख रहा है, आपको दिख रहा है ना, मतलब ग्रेवी बहुत अच्छी पकी है और कोई कलर में भी चेंज नहीं आया, बहुत सुनहरा गोल्डनिश और मतलब गोल्डनिश मतलब बहुत प्यारा सा ग्रेवी का कलर आया। फिर उसमें मैंने बहुत सारा हरा धनिया डाला और फिर एक बार मिक्स किया है। और अगर आप और जल्दी, ये मुझे डेढ़ घंटा पौने दो घंटा लगा इसको बनाने में, लेकिन मैंने कढ़ाई में बनाया है इसलिए। अगर आप कुकर में बनाएंगे तो ये तीन से चार विसल में बहुत बढ़िया बन के पक जाएगा। तो ये देखिए मेरा मटन करी रेडी है। ठीक है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से और फिर आप मुझे फीडबैक दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप इसको पराठा, नान, चावल किसी के संग भी खा सकते हैं। इसके बाद हम लोग ये जब बन गया रेसिपी, हमने खाना वाना खा लिया दोपहर का, फिर हम थोड़ा सा बाहर घूमने को निकल गए। अब आप जितने भी लोग इसको देख रहे हैं ना इस वीडियो को, आप मुझे देख के बताइए ये जगह कहाँ है। हालांकि आपको दिख गया होगा, लेकिन स्टिल मैं आपसे पूछ रही हूँ ये कौन सी जगह है, ये चीज़ जो मैं आपको दिखा रही हूँ और ये क्या है ये एक्चुअली आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा अगर आप इस चीज़ से परिचित हैं तो। ठीक है, तो हम थोड़ा सा शॉपिंग करने गए थे, तो बस मैं आपको वही चीज़ कुछ कुछ दिखा रही हूँ। तो शॉपिंग के बाद तो मैं ज़्यादा दिखा नहीं पाऊँगी क्योंकि हमने शूट ही नहीं किया। अब ये मैं आपको दिखा रही हूँ ब्लॉक प्रिंटिंग करते हुए कि कैसे एक ब्लॉक प्रिंटिंग का सांचा लेके ब्लॉक प्रिंटिंग की जा रही है। ये मैं आपको लाइव दिखा रही हूँ, ठीक है जी। आप ये देख सकते हैं, बहुत सुंदर लग रहा था देखने में। और एक आवाज़ आती खटखट खटखट, मतलब बहुत स्पीड स्पीड में कर रहे होते हैं ये। ये देखिए, मतलब अच्छी तरह कर रहे होते हैं, बट बहुत अच्छा लगता है देखने में भी। मतलब एक कला है ये भी ना, तो मेहनत तो लगती है उसमें। मैं आपको एक बार पास से भी दिखाती हूँ। फिर ये कुछ रेयर स्टोन की मालाएँ जो हम एक्सप्लोर कर रहे थे, तो वो भी मैं आपके संग शेयर कर रही हूँ। कुछ ख़रीदा नहीं, जस्ट हम एक्सप्लोर कर रहे थे इसको, ठीक है जी। तो आप मुझे बताइए कौन सी जगह है। ये मेरी फ्रेंड का बेटा है। ये हमने कुछ ब्लॉक प्रिंटेड की बेडशीट्स ख़रीदी थी, तो वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये था हमारा इंडिया का टूर। फिर ये हम लोग रिटर्न हो रहे हैं, तो ये एयरपोर्ट बस मैं आपको दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा India journey. Like, share and subscribe.